नमस्कार दोस्तों, आज एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम हुआ है संडे को। पहली पारी की हो चुकी है, सेकंड पारी चल रही होगी अभी जब ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। और उस एग्ज़ाम के बारे में पहले भी अपडेट दे चुके हैं आपको। और ये एग्ज़ाम का नाम है RBI grade B. तो जो पहली पारी का एग्ज़ाम दिया है, जितने भी बच्चों ने फॉर्म भरा है उनमें से करीब करीब सत्तर परसेंट बच्चों ने तीन पारी में एग्ज़ाम हो रहा है, तीन शिफ्ट में। सोचिए इतना बड़ा एग्ज़ाम है कि तीन पारी में लेना पड़ रहा है। और सत्तर परसेंट बच्चों ने पहली शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया है। तो इसमें जो जी के पेपर आया, हमने कई बच्चों से बात करी, वो कैमरे पे तो आने को तैयार नहीं हुए। तो मैंने कहा चलो ठीक है, क्योंकि बड़े बच्चे होते हैं, ग्रेजुएट कर चुके होते हैं, तो कई बार उनको अच्छा नहीं लगता कि वो कैमरे में कुछ बताएं। बट हमने उनसे बात करी, मैं एक सेंटर पे गया और उसमें मुझे जो पता चला, मैंने यहाँ पर पूरा लिख लिया अपने नोट नोट में। तो जो बच्चे से मैंने बात करी वो बहुत होशियार बच्चा था। उसने बताया कि सर उसने साठ क्वेश्चन जीके में सारे ठीक कर लिए, अटैम्प्ट कर लिए, निगेटिव मार्किंग है पहले बता दूँ। छब्बीस इंग्लिश में करे वो भी अच्छा लगा, छः क्वांट में करे वो भी अच्छा लगा। क्वांट में केवल छः क्वेश्चन किए वो भी अच्छी बात थी, क्वांट बहुत हार्ड आता है। लेकिन जैसे ही बच्चा रीजनिंग पे पहुंचा, पच्चीस मिनट तक तो उसको पता ही नहीं चला करना क्या है। रीजनिंग इतनी हार्ड I इस बार RBI ग्रेड बी में कि बच्चे हिल गए। सोचिए पच्चीस मिनट तक बच्चे ने बताया सर पच्चीस मिनट तक तो मेरा दिमाग खाली हो गया, मैं क्या करूं। उसके बाद ये तीन ऐसे क्वेश्चन मिले इस बच्चे को क्वांट में जिसने इसके दिमाग को घुमा दिया। हालांकि जो बाद के पंद्रह मिनट थे इसने ग्यारह स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन अटैम्प्ट करे और जल्दी जल्दी में और पेपर ख़त्म, उसका टाइम ख़त्म हो गया। तो इस बच्चे के हिसाब से रीजनिंग ने सारा प्लीजर ख़त्म कर दिया तीन सेक्शन का। मतलब रीजनिंग की वजह से इसका पूरा पेपर जो इसको अच्छा फील हो रहा था, गुड फील हो रहा था, वो रीजनिंग की वजह से इसका ख़राब हो गया। फिलहाल जो ओवरऑल लब्बो लुआब है वो ये है कि पेपर बहुत हार्ड आया है। और पेपर हार्ड भी ना हो, देखिए मैं बताता हूँ, इसमें वैकेंसी केवल सिक्सटी फोर हैं, सिक्सटी सिक्स, केवल छियासठ सीटों के लिए तीन शिफ्ट में एग्जाम हो रहा है। तो सोच सकते हैं नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स कितने ज़्यादा हैं। और आजकल इंडिया में एक फैशन हो गया है कि चाहे सीट कितनी भी कम हो, फॉर्म सब भरते हैं। पहले ऐसा नहीं था, हमारे टाइम पे हम ज़्यादा सीट के हिसाब से फॉर्म भरते थे और कम सीट होती थी तो बहुत ब्रिलियंट बच्चे ही फॉर्म भरते थे। आजकल तो कोई भी एग्ज़ाम हो सरकारी जॉब होनी चाहिए, इतनी बेरोज़गारी है, और बेरोज़गारी भी सरकारी जॉब के लिए, काम धंधा या अपना खुद का बिजनेस या प्राइवेट सेक्टर में इतना बुरा हाल नहीं है, पर गवर्नमेंट जॉब का अट्रैक्शन ज़्यादा तो है ही है। तो देखिए एक लाख बच्चों ने, मतलब अंदाज़ा है मेरा, एक लाख बच्चों ने अप्लाई किया होगा, जिनमें से सत्तर हज़ार बच्चों ने पहले फेज़ में, पहली शिफ्ट में एग्ज़ाम दिया होगा। और मैं आपको बता दूं जितने बच्चों ने अप्लाई किया है उनमें से केवल वन पॉइंट फोर यानी कि एक हज़ार बच्चों को ही फेज़ टू के एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड मिलेगा। इतना टफ एग्ज़ाम है, सोचिए एक लाख में से, आईआईटी इतना तो नहीं है बट फिर भी।
और अगर थोड़ी सी मिस्टेक हो जाए, ऐसा पेपर होता है कि इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हो जाए ना तो आपकी पूरी कहानी ख़त्म है। तो यार ये पेपर मतलब देखो, wish you all the best जिन्होंने पेपर दिया है, मैं ये नहीं कहता, हो सकता है आपका सिलेक्शन हो जाए, आपकी तैयारी कैसी है, पर जितने लोगों से मैंने बात करी है उनमें से तो ज़्यादातर के मुंह उतरे हुए थे। निगेटिव मार्किंग भी खेल बिगाड़ रही है। लेकिन इस बार का जीएस बहुत ईजी आया मेरे हिसाब से, जो मुझे लगा। और एक सलाह मैं दूंगा जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं या जो इसको निकालना चाहते हैं एग्ज़ाम को, क्योंकि इसमें तीस साल तक एज लिमिट है, तो अभी भी बहुत सारे चांस बचे हैं लोगों के पास। जो भी चौबीस साल का है वो अभी इसको पाँच बार एग्ज़ाम को दे सकता है, हर साल ये एग्ज़ाम होता है। वैसे ये भी संभावना है कि अगले साल ये एग्ज़ाम शायद ना हो, इसकी जगह कोई और एग्ज़ाम हो सकता है, सीट्स कम हो जाएंगी। तो मेरी सलाह ये है कि सबसे पहले आप ईजी क्वेश्चन करें कट क्वांट के और रीजनिंग के। उसके बाद क्वांट और रीजनिंग में क्वेश्चन का सिलेक्शन बहुत क्रूशियल होता है। अगर आपने गलत क्वेश्चन पे शुरू में टाइम देना शुरू कर दिया ना तो आपका पूरा टाइम बेकार हो जाएगा। तो सबसे अच्छा होगा डीआई पहले करें, सीटिंग अरेंजमेंट बाद में करें, और आपके जो इनपुट आउटपुट वाले क्वेश्चन है, सीरीज़ वाले, कोडिंग वाले, स्टेटमेंट वाले, इन क्वेश्चंस को आप उसके बाद करें तो आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। एक और बच्चे से मैंने बात करी, निरंजन जैन, उसने कहा क्वांट में बारह उसने अटैम्प्ट करे हैं, उसको डिफ़िकल्ट लगा, और एक डीआई से करा इसने, और कुछ अर्थमेटिक के क्वेश्चन किए, कुछ नंबर सीरीज के किए। इंग्लिश इनको बहुत ईजी लगा, इन्होंने चौबीस क्वेश्चन फोड़ दिए इंग्लिश के। रीजनिंग इनको मॉडरेट लगा, पच्चीस क्वेश्चन कर दिए। क्रिटिकल रीजनिंग भी किया इन्होंने, डेटा सफिशिएंसी भी किया, मिसलेनियस करे, फ्लोर पजल और ईयर पजल भी किए इन्होंने। <coughs> जनरल अवेयरनेस जीए मॉडरेट लगा इन्हें, थर्टी नाइन क्वेश्चन ही करके आए। तो ये बच्चे थे, कई बच्चों से मैंने बात करी है, मैं नाम सबके नहीं लूँगा क्योंकि उन्होंने मना किया सर हमारा नाम मत बताना। <coughs> तो वैसे तो एक बहुत खास बच्चा भी एग्ज़ाम दे रहा है, बट हमारा उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा है। वक्त का कुछ पता नहीं होता कब कौन बदल जाए। कि ऐसा भी कई बार होता है कि जो आपके सामने फॉर्म भर रहा है बैठ के आपके ही घर पे, वही आप उससे बात नहीं कर पाओगे, तो सोचिए पेपर का पता कैसे चलेगा। एक और बच्चे से हमारी बात हुई और इनका नाम जो है पांडव में से एक युधिष्ठिर नाम है इनका। इन्होंने कहा शिफ्ट वन में पेपर दिया, जीए के फिफ्टी नाइन अटैम्प्ट कर दिए, इंग्लिश के ट्वेंटी थ्री, क्वांट में इनकी हालत ख़राब हो गई और ये बोल रहा था सर मैं प्रेशर हैंडल ही नहीं कर पाया, एक क्वेश्चन भी मुश्किल से कर पाए क्वांट का। तो रीजनिंग इन्हें ईजी लगी और क्वांट इन्हें बहुत हार्ड लगी। सोलह क्वेश्चन रीजनिंग में अटैम्प्ट किए इन्होंने। और अगर वो कह रहा था कि अगर क्वांट मेरा मूड ऑफ ना करता तो मैं और क्वेश्चन अटैम्प्ट कर लेता रीजनिंग के, बट क्वांट ने हालत ख़राब कर दी। तो बीटेक जो आई I T N है, बीटेक अच्छे कॉलेज से हैं, उनको ईजी लगेगा पेपर, उनके लिए आसान है पेपर ये करना, क्योंकि क्वांट वाकई हार्ड था। क्योंकि जितने बच्चे मुझे मिले सबने बताया क्वांट हार्ड है, और मेरी एज होती तो मैं भी करता, मैं जस्ट निकल गया हूँ एज से।
इस बार सीट भी कम कर दी है, अटैम्प्ट तो है ही देखो। तो मैंने मैंने मुझे एक बात और लगी इसमें, मैं एक बात कहना चाहता हूँ जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जो RBI की तैयारी कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि कई सारे बैंक के जो पीओ हैं, जो ऑलरेडी जॉब में हैं बैंक में, वो भी इस पेपर को दे रहे हैं, क्योंकि इसमें एज रिलैक्सेशन हो गया तीन साल का, और जो इंश्योरेंस के एम्प्लॉई हैं वो भी इस पेपर को दे रहे हैं। तो इससे क्या हुआ, कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और इसकी रीजनिंग, ग्रेड बी की रीजनिंग, क्वांट तो भाई बस क्या बताऊँ मैं आपको। इवन जो बच्चे एसएससी सीजीएल में सिलेक्ट हो चुके हैं वो भी इस पेपर को दे रहे हैं। कई बच्चे मुझे मिले जो ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं, तो या तो सरकार को एक नियम बनाना पड़ेगा कि जो गवर्नमेंट जॉब में ऑलरेडी एक बार लग गई उसकी, उसे दोबारा चांस ना मिले। लेकिन ये थोड़ा सा इलीगल सा लग रहा है मुझे, क्योंकि इतने बड़े देश में जहाँ इतनी पॉपुलेशन है, मारामारी है, रिजर्वेशन, फलाना ढिमाका, लड़ाई, समाज, तो एक रूल बना दो भाई, एक बार नौकरी लग गई तो फिर वहीं रहना है दस साल या पाँच साल कम से कम। नहीं तो इससे टाइम भी वेस्ट हो रहा है, पैसे भी वेस्ट हो रहे हैं टैक्स पेयर के, और काम भी नहीं हो पा रहा है। सोचिए जो बच्चा एक बार गवर्नमेंट जॉब लग गई, अब उसका मन तो है ही नहीं वहाँ। मेरा खुद का एक रिश्तेदार है जो सरकारी टीचर है प्राइमरी स्कूल में, लेकिन वो कई साल से छुट्टी ले लेके तैयारी कर रहा है। अभी उसने नेट का टेस्ट भी पास कर दिया प्रोफेसर बनने के लिए, या फिर पीसीएस, यूपी, यूपी पीसीएस या आईएएस, मतलब यूपीएससी में लगा पड़ा है, पीसीएस में, यूपीएससी में। तो क्या वो मन से पढ़ाएगा वहाँ? वो तो छुट्टी लेता रहता है बार बार, नहीं पढ़ाएगा। और इससे एक तो नुकसान बच्चों का हो रहा है, सैलरी मिल ही रही है बीच बीच में, कभी कम कभी ज़्यादा, और टैक्स पेयर का पैसा फिर बर्बाद हो रहा है। और जो जॉब कर सकता था, जिसको टीचर ही बनना था, या जो सोचता था मैं टीचर बनने लायक ही हूँ, उसको सीट नहीं मिल रही है, क्योंकि भाई सीट तो इसको मिल गई है, होशियार है। तो कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं तो मामला ख़राब हो जाएगा। एक तो जो RBI वाले बच्चे हैं ना, ये पजल वाले क्वेश्चन को बहुत प्रैक्टिस किया करो, नहीं तो मामला ख़राब हो जाएगा आपका। एक बच्चा विवेक मिला था, उसने बताया मुझे कि बच्चा कैसे बड़े बड़े थे भाई, कुछ तो मेरे इतने भी थे। उसने कहा उसका फर्स्ट शिफ्ट का पेपर था, पाँच क्वेश्चन क्वांट में कर दिए, सत्रह रीजनिंग में, ट्वेंटी नाइन इंग्लिश में, पचास जीए में। सर मैंने अपना बेस्ट किया, अगर रीजनिंग अच्छी हो जाती तो और अच्छा कर सकता था मैं, लेकिन मुझे कोई रिग्रेट नहीं है सर, मैंने अपना बेस्ट किया। ये मुझे बहुत अच्छा लगा, बच्चा ये खुश था क्योंकि इसकी गवर्नमेंट जॉब थी पहले से ही। <laughs> ये बैंक में पीओ है भाई, बैंक में पीओ होने के बावजूद ये फिर तैयारी कर रहा है, मतलब क्या बात है यार, ये हद हो गई बिल्कुल। तो मैं तो ये कहूँगा कि RBI का जो पेपर है ये भाई एक तरह से कहूँ तो आ, मुझे तो आईएएस से भी टफ लग रहा है, और ये एक लॉटरी की तरह है, जैसे एनडीए में सिलेक्शन तुक्के से होता है, इसे ये भी एक लॉटरी की तरह है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि RBI ग्रेड बी अगले साल से शायद बंद हो जाएगा, किसके मतलब ये ऑफिसर को या तो किसी और नाम से एग्ज़ाम लेंगे या कुछ और जुगाड़ से भर्ती करेंगे या फिर बैंकों से डायरेक्ट भर्ती कर लेंगे।
एक बच्चा और मिला था, उसका नाम अनुराग अनुराग ही था। उसने कहा सर मैंने जी ए अस्सी कर दिए, नंबर सीरीज़ के तीन क्वेश्चन में मैं फंस गया, लास्ट में बॉयज़ एंड गर्ल्स वाले डी आई में जल्दी जल्दी कर दिए मैंने। Cut off would be last year marks, cut off कितनी होगी कमेंट करके बताइएगा जो इस वीडियो को देख रहे हैं। पता नहीं ये वीडियो कितना रीच करेगी क्योंकि हमारे चैनल पे ज़्यादातर बच्चे भी सी बी एस ई वाले हैं, बट अगर आप जो बच्चे इसको वीडियो को देख रहे हैं उसको शेयर कर देंगे अपने बड़े भाइयों भाई बहनों को तो ये वीडियो फैल जाएगी। तो कट ऑफ कितनी हो सकती है कमेंट करके बताइएगा। जीए का पेपर तो सबने कर ही दिया, बॉयज़ एंड गर्ल्स वाले क्वेश्चन बड़े खतरनाक थे, तो देखते हैं क्या होता है पेपर में। Wish you all the best, ठीक है। तो एक बच्चा और था, वो जनरल कैटेगरी का बच्चा था, बहुत गुस्से में था रिजर्वेशन के ऊपर। मैंने समझाया भाई सरकारी पॉलिसी है मान लो। उसने कहा सर मेरे से तो क्वांट के केवल पाँच ही क्वेश्चन हुए, रीजनिंग के उन्नीस, और इसने कहा पता नहीं कौन से ज्ञानी <laughs> पेपर बना रहे हैं आजकल, दारू पी के बना रहे हैं क्या। सो पेपर ओवरऑल हार्ड है, क्योंकि मैंने कई ऐसे लोगों से बात करी वहाँ पर जो पहले से गवर्नमेंट जॉब क्रैक कर चुके हैं, एसएससी सीजीएल वगैरह, और वो ऑब्वियसली बात है इंटेलिजेंट होंगे, और मैं खुद भी टीचर हूँ और मैंने भी कई एग्ज़ाम दिए हैं, तो रीजनिंग और क्वांट तो भाई हार्ड थे, खासकर बॉयज़ गर्ल्स वाले पजल वाले क्वेश्चन तो खतरनाक थे। उम्मीद है कि आप इस पेपर को कलेक्ट करेंगे एक ना एक दिन, इस बार नहीं तो अगली बार, तीस साल की एज तक आप कर सकते हो इसको। और wish you all the best, सबको बहुत बहुत ऑल the best, खासकर उस इंसान को जो पेपर दे रहा है वाला, मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। और एक ही पेपर के भरोसे ना रहें, और भी पेपर देते रहें। Love love you all the best. और कई बार लोग ऐसा भी करते हैं कि किसी एक चीज़ के चक्कर में बहुत अच्छी चीज़ को छोड़ देते हैं लालच में आकर, या थोड़े से लाभ के लिए, थोड़े से मज़े के लिए। तो ऐसा ना करें, अपना ध्यान रखें और अपने सच्चे प्यार करने वालों को जोड़ कर रखें अपने साथ, उनका साथ ना छोड़ें छोटी छोटी बात के लिए। अपनी मेंटल हेल्थ का ध्यान रखें, सारे फॉर्म भरें, कोई भी छोटी जॉब नहीं होती, साथ में कोई जॉब भी करते रहें। और कोई दिक्कत हो तो कमेंट करें। और अगर आपने एग्ज़ाम दिया है RBI grade B तो कैसा हुआ ये कमेंट करिएगा। आपने रीजनिंग में कितने किए और आपने डीआई में कितने किए, क्वांट में कितने किए, जीए में कितने किए, कमेंट करिएगा। और आपको RBI grade B के बारे में पता भी है नहीं, ये भी कमेंट करिएगा। और कितने बच्चे इसका एग्ज़ाम फ्यूचर में देना चाहते हैं ये भी कमेंट करिएगा। और मैं आपको बता दूँ ये एग्ज़ाम बहुत प्रेस्टीजियस एग्ज़ाम है। अगर मैं कहूँ कि आईएएस के बाद कौन सी अच्छी जॉब है दुनिया में, इंडिया में, तो मैं कहूँगा RBI grade B officers. Wish you all the best, love you all. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय श्री गणेश भगवान। सबका।